Hello friends, welcome back my YouTube channel to the point home science. Friends, इस समय हम लोग textile में जो पढ़ रहे थे, wool पढ़ रहे थे, wool में हमने जो देखा था वो हमारा था मैन्युफैक्चरिंग ऑफ wool के बारे में हमने देखा था। ये मैंने आप लोगों को कुछ एक पॉइंट को बताया था। आई होप आप लोगों ने वीडियो देख लिया होगा, नहीं देखा है तो वीडियो को आ, आ, जो है चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे आपको सारी वीडियो मिल जाएंगे। ओके, और ये आपके पेपर ऑफ व्यू के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जो कि आ, क्या कहते हैं, यहाँ से सीधे सीधे क्वेश्चन बनते हैं और बनते रहे हैं। ठीक है, आप लोग प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे, आपको आराम से पता चल जाएगा किस तरह से क्वेश्चन फ्रेम होते हैं। ओके, तो चैनल पे अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। ओके, तो आज हम लोगों को जो पढ़ना है वो हमारा होगा ऊन का। ओके, ऊन की भौतिक और रासायनिक विशेषता के बारे में हम लोग को पढ़ना है, क्योंकि जब हम लोग क्लास शुरू किए थे तभी हमने आपको बताया था कि कोई भी रेशा जब हम पढ़ते हैं तो उसके तीन पार्ट को हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहले उसके इंट्रो को देखते हैं, देन उसके क्या देखते हैं, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ उसके प्रोसेस को देखते हैं, और लास्ट में उसके क्या देखते हैं तो उसकी विशेषता को देखते हैं, यानी उसके करेक्टर को देखते हैं। तो ये तीन तरह से, तो ये दोनों पार्ट तो हम लोगों ने पढ़ लिया है। आज हमारा जो होगा वो क्या होगा, उसके करेक्टर को हम लोग को देखना है, यानी उसकी भौतिक और रासायनिक विशेषता को देखेंगे, जो कि मैं आप लोगों को उसको पीडीएफ के द्वारा पढ़ाने वाली हूँ। ओके, क्या तो पीडीएफ के द्वारा पढ़ाने वाली हूँ ताकि आप लोग के हर एक पॉइंट क्लियर हो जाए, आपको इमेज के साथ में आपको मैं अच्छे से समझा सकूँ, क्योंकि विशेषता एक ऐसी पॉइंट है जहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो हम लोग चलिए पीडीएफ पे देखते हैं इसको कि आपके भौतिक और रासायनिक विशेषता उनके क्या हैं। ओके, जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा कि इसकी विशेषताओं को हम लोग पीडीएफ द्वारा देखेंगे, तो पीडीएफ हमने तैयार किया है आप लोगों के लिए, देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमने आप लोगों का पीडीएफ बनाया है, जो कि आपके पेपर में यहाँ से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ही क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो ये बिना वीडियो स्किप किए आप लोग पढ़िएगा ज़रूर, हर एक पॉइंट को क्लियर करने वाली हूँ यहाँ पे। तो चलिए सब सबसे पहले उनकी विशेषता को हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे उनकी पहली विशेषता जो होगी, इसको हम लोग हमेशा एक क्या, एक फिजिकल और एक केमिस्ट्री केमिस्ट्री दो पार्ट में करके पढ़ते हैं, यानी एक भौतिक और एक रासायनिक विशेषता के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले हमारा जो होगा वो क्या होगा, तो होगा भौतिक विशेषताएं। अब भौतिक विशेषताओं में सबसे पहले जो हमारा आ रहा है पॉइंट, वो हमारा पॉइंट क्या होगा, तो वो होगा हमारा रेशों के ठीक है, ऊन के रेशों या तंतुओं का संगठन, इसके संगठन को हम लोग देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन तो आपका यही बन जाता है कि ऊन में कौन सा प्रोटीन विद्यमान होता है। इंट्रोडक्शन में हमने आपको बताया था कि इसमें कौन सा प्रोटीन, जब हम लोग किसकी बात करते हैं, सिल्क की बात करते हैं, किसकी, तो सिल्क की बात करते हैं, तो इसमें जो प्रोटीन होता है वो कौन सा होता है, तो फाइब्रिन, फाइब्रिन नामक प्रोटीन इसमें पाया जाता है, किसमें, सिल्क में। और जब हम ऊन की बात करेंगे तो ऊन में केराटिन नाम के प्रोटीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है, तो प्रोटीन पाया जाता है, क्योंकि आपका ऊन कैसा रेशा है, तो ये रेशा आपका कैसा है, तो ये आपका है प्रोटीन युक्त रेशा है। ओके, और आगे इसी में इसके संगठन में और आगे अगर हम लोग देखेंगे तो देखेंगे, देखिए इसके अतिरिक्त क्या होता है, अन्य सभी वस्तु उपयोगी रेशों से भिन्न रेशे, ऊनी रेशे में कुछ अंश गंधक भी पाया जाता है। इसमें क्या पाया जाता है, गंधक पाया जाता है। इसके संगठन में पाए जाने वाले जो तत्व होते हैं वो कौन से होते हैं, तो कौन से होते हैं, तो आप क्या बताएंगे, कार्बन होता है, वो कितना परसेंट पाया जा रहा है, तो आपका कार्बन जो है, कार्बन आपका पाया जा रहा है 49%। ऑक्सीजन की यहाँ पे बात करेंगे तो 24% आपका ऑक्सीजन रहेगा। नाइट्रोजन की बात करेंगे तो 16% नाइट्रोजन होता है। और हाइड्रोजन की बात करेंगे तो कितना, तो 7% इसमें हाइड्रोजन होता है और गंधक 4% होता है। ये याद रखिएगा, ऊन में कितने परसेंट गंधक पाया जाता है, यही क्वेश्चन यहाँ से पूछते हैं। यहाँ पे दो दो पॉइंट आपके जो बन रहे हैं इम्पॉर्टेंट, वो दोनों पॉइंट आपको हम आपको बता दे रहे हैं। पहला पॉइंट आपका क्या होगा, कैरोटीन होगा। ओके, कैरोटीन कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, कैरोटीन। और दूसरा पॉइंट यहाँ पे जो बनने वाला है वो है कितने परसेंट गंधक पाया जाता है या कौन सा तत्व इसमें पाया जाता है, तो इसमें गंधक पाया जाता है। ओके, तो आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा। दूसरा हम लोग जो देखेंगे, यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। सूक्ष्मदर्शी परीक्षण, यानी अगर हम सूक्ष्मदर्शी द्वारा तंतु को देखते हैं, ठीक है, अनुदैर्ध्य और उसकी क्या देखने वाले हैं, अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ काट को हम लोग देखने वाले हैं। ओके, तो इसमें जब हम लोग रेशे को कट करके देखते हैं तो वो संरचना में हमें कैसे दिखाई देता है, यहाँ पे वही देखना है आपको। ठीक है, अगर हम इसको क्या कर रहे हैं, लेंथ वाइज काट रहे हैं और क्रॉस वाइज वाइज काट रहे हैं, तो ये कैसा दिखाई देगा, इस बात को आपको यहाँ पे क्लियर करना है। ओके, तो देखिए यहाँ पे आपका क्या लिखा है, यदि ऊन के रेशों को सूक्ष्मदर्शी यंत्र द्वारा देखा जाए तो स्पष्ट होता है कि रेशे की संरचना अन्य रेशा उपयोगी यानी वस्त्र उपयोगी जितने रेशे होते हैं उनसे ये क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। रेशे अनेक कोशिकाओं में, कोशिकाओं से निर्मित होते हैं। क्या अनेक कोशिकाओं से निर्मित होते हैं। इसका मध्य भाग कुछ कुछ गोलाकार होता है।
तथा दोनों दोनों सिरे जो होते हैं नुकीले होते हैं। इंट्रोडक्शन जब हमने आपको पढ़ाया था तो उसमें हमने आपको बता दिया था कि ये कैसे दिखाई देते हैं। तो इसके क्या होते हैं, जो मध्य भाग होता है वो गोल दिखाई देता है और दोनों कोने के भाग कैसे होते हैं, नुकीले दिखाई देते हैं। ओके, इन तंतुओं की संरचना में तीन परत होती हैं। कितने? तो तीन परत होती हैं, इस बात को याद रखिएगा। हर रेशे में एक रक्षात्मक परत होती है। क्या होती है? रक्षात्मक परत होती है, जिसे क्या कहा जाता है? रक्षात्मक परत कहते हैं। इसमें छोटी छोटी क्या होती हैं? शल्क होती हैं जो एक दूसरे पर चढ़ी हुई सी दिखाई देती हैं। देखिए, हमने आप लोग को ऊन के क्लास के बारे में बताया था कि कितने क्लास होते हैं, तो उसमें आप लोगों ने देखा था कि जिन ऊन में शैलकों की संख्या अधिक हो रही थी वो ऊन क्या हो रहे थे, उच्च क्वालिटी के हो रहे थे। ठीक है, तो इसमें शल्क की मात्रा पाई जाती है जो कि एक दूसरे ऊपर चढ़ी हुई दिखाई देती है। यहाँ पे देखिए, जिन रेशों में शल्क अधिक होते हैं वो उत्तम श्रेणी के माने जाते हैं। बिल्कुल हमने आप लोग को बताया भी है कई बार इस चीज़ को। ओके, उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बाहरी परत के अंदर एक मध्य एक मध्य परत होता है और उस परत को क्या कहते हैं, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। इस परत को क्या कहते हैं, तो कॉर्टेक्स के नाम से इस परत को जानते हैं। क्या? तो कॉटी कॉटिल। अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो कॉर्टेक्स होता है यहीं पे आपका क्या होता है, इसका रंग कैसे होगा, ठीक है। ये जो आपका मध्य भाग हुआ कॉटिल, ये ही क्या करता है, आप ऊन का रंग कैसा होगा, इसकी मजबूती कैसे होगी, इसमें लचीलापन कैसा होगा, ये सारी चीज़ यहीं पे निर्धारित होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके मध्य के भाग रेशों में मजबूती, लचीलापन लाता है। इसमें जो रंग दिखाई देता है वह इसी परत पर निर्भर करता है। कौन से परत पे? तो कॉर्टेक्स पे। किस पे? तो कॉर्टेक्स पे निर्भर करता है। इसके रंग, इसकी मजबूती, इसमें लचीलापन कितना होगा, ये सारा आपके मध्य भाग पर ही निर्भर करता है। आगे जो होगा आपका दूसरा जो है तीसरा पॉइंट, इसमें तीसरा भाग जो होता है वो कौन सा होता है? मेडुला होता है। कौन सा होता है? तो मेडुला होता है। ओके, इसको हटा देते हैं, इसको लगा देते हैं। मेडुला होता है। तीसरे भाग को क्या कहा जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं तीसरे पार्ट को क्या कह रहे हैं, मेडुला के नाम से जानते हैं। इस मेडुला में एक बारीक नुकीली सी संरचना होती है जो भिन्न भिन्न होती है। ठीक है, कैसी होती है? विभिन्न प्रकार की होती है। विभिन्न प्रकार का मतलब हो गया कुछ भेड़ों में भेड़ों से प्राप्त होने वाले रेशों की लंबाई कितनी हो जाती है, मेडुला ही लंबाई को यहाँ पे आपका क्या कर रहा है, आपको बता रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कुछ भेड़ों की रेशों की लंबाई कितनी होती है, दो सेंटीमीटर की होती है, तो कुछ की सात सेंटीमीटर तक होती है, जबकि कुछ अन्य अन्य प्राप्त रेशे जो होते हैं, कुछ जैसे आपका कश्मीरी बकरी वगैरह हो गई, तो इनसे जो रेशे प्राप्त होते हैं वो तीस से पैंतीस सेंटीमीटर भी होते हैं। जहाँ तक मजबूती का प्रश्न है, ऊनी रेशों की मजबूती अन्य अन्य सभी उत्तम प्रकार के रेशों में परंतु मेडुला कम विकसित होता है। एक सेकंड, यहाँ पे कुछ जो है टाइपिंग में देखते हैं। ओके, थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, हम लोग आपको बताते हैं। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये लंबाई का पार्ट आ गया है, तो इसको आप लोग इसमें नहीं ऐड करेंगे, ये इतना पार्ट आपको इसमें नहीं पढ़ना है, ठीक है। ये कैसी होती है, जिस मेडुला में क्या कहते हैं, जिस रेशे में या तंतु में मेडुला एक बारीक नलका सी दिखाई देती है और साथ ही कैसी होती है, नलका सी दिखाई देती है। और उत्तम प्रकार के जो ऊन होते हैं उसमें मेडुला कम विकसित होता है। क्या होता है, उसमें मेडुला कम विकसित होता है। ये वाला पार्ट आपका जो है वो लंबाई का होगा। यहाँ पे संरचना देखेंगे आप, थोड़ा से देखिए कि यहाँ पे आपने क्या देखा कि ये बीच में गोलाकार होता है, बीच में गोलाकार हो गया, ये आपका कॉर्टेक्स यही होता है, यही मध्य भाग होता है, यही निर्धारित करता है कि इसमें मजबूती कितनी होगी या इसके लचीले, क्या तो इसके लचीलेपन, इसमें कितना लचीलापन होगा, ठीक है, क्या होगा, लचीलापन होगा, और इसके रंग को भी यही निर्धारित करता है, कौन, कॉर्टेक्स करता है। ओके, देन आप लोग ये देखिए यहाँ पे ये जो पार्ट आपका दिख रहा है ये माइक्रोफाइब्रिन होता है। क्या होता है, तो माइक्रोफाइब्रिन होता है। और ये अगर ये सूक्ष्म तंतु हो, ये सबसे अंदर की भाग हो, भाग होती है जो कि सूक्ष्म तंतु के नाम से जाना जाता है। ओके, तो ये परिधि होती है, ये बाहरी, सबसे बाहरी भाग हो गया, ये मध्य भाग हो गया आपका, और मेडुला आपका, ओके, कॉर्टिक कोशिका हो गया, और आपका ये भाग जो है, ये जो है तंतु, जो ये तंतु वो लिखा है सूक्ष्म तंतु, ये आपका मेडुला हो गया। ओके, तो इस तरह से कुछ ऊन की आंतरिक संरचना होती है, आप लोग इसको देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपके ऊन, अगर इसको सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखेंगे तो कुछ इस तरीके से ये दिखाई देगा। ठीक है, अब हम लोग क्या देखने वाले हैं, रेशे की लंबाई को देखने वाले हैं। रेशे की लंबाई में थोड़ा से उल्टा पुल्टा हो गया है, ठीक है, मैं आपको बताती हूँ। तो इसमें देखा, देखिए मजबूती की अगर हम लोग ऊन के रेशों की लंबाई और मजबूती की बात करेंगे तो विभिन्न जात के भेड़ों से प्राप्त होने वाले ऊन के रेशे की लंबाई वस्त्रोपयोगी रेशों से कम होती है। गीले होने पर इसकी मजबूती कम हो जाती है। हमने बताया था कि गीली होने पर इसकी मजबूती कम हो जाती है, कितनी परसेंट कम होती है, तो आप बताएंगे कि मैम गीली अवस्था में ये अपनी मजबूती 25% खो देता है। कितना, तो 25% इसकी मजबूती कम हो जाती है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। मजबूती इसकी घट जाती है, रेशों के कमज़ोर होने के कारण ही ऊनी वस्त्रों को बहुत सावधानी से धोना पड़ता है, ठीक है। अगर हम लोग इसकी लंबाई की बात करेंगे तो लंबाई यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं।
लंबाई की बात करेंगे तो रेशों की लंबाई दो सेंटीमीटर से सात सेंटीमीटर हो सकता है, दो से सात भी हो सकता है, ठीक है। रेशों की लंबाई कितनी हो सकती है, दो से सात हो सकती है। कुछ जैसे आपकी कश्मीरी बकरी हो गई तो तीस से पैंतीस सेंटीमीटर तक भी होती है, ठीक है। तो इस बात को यहाँ पे आप लोग बिल्कुल याद रखिएगा। हमने आपको सिर्फ और सिर्फ क्या बताया है, आप ये इस तरह से भी पढ़ सकते हैं कि एक इंच से चार इंच तक भी होता है, और चार से अगर हम लोग बात करें सात, सात से आठ इंच भी होता है, और कहीं-कहीं कुछ भेड़ों से प्राप्त जो रेशे होते हैं वो तीस, अ, से पैंतीस सेंटीमीटर के भी होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसके आकार पाए जाते हैं। लेकिन अगर पेपर ऑफ व्यू के हिसाब से हम लोग देखेंगे तो चार से एक से चार सेंटीमीटर और सात से आठ सेंटीमीटर ही माना गया है। ओके, चलिए आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं नमी अवशोषण क्षमता, ठीक है, कि आपके ऊन में नमी सोखने की क्षमता कितनी होती है ये आपको बताना है। तो ऊन के रेशों में नमी सोखने की क्षमता अर्थात अवशोषकता अन आ, उस वस्त्रोपयोगी तंतुओं की तुलना में अधिक पाए जाते हैं। इसके गुण होने के कारण ही क्या होता है, गीली अवस्था में ये देर में सूखते हैं। ये वातावरण में नमी को भी बहुत शीघ्र क्या करते हैं, शोषित कर लेते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट आपका जो होगा वो आपका रगड़ का प्रभाव। ऊन पर रगड़ का प्रभाव क्या पड़ता है, तो ऊन पर रगड़ का, ऊनी वस्त्र रगड़ सहन नहीं कर सकता है, बस इतना जानिए। इस पर रगड़ का बुरा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि आप लोगों को पता है गीली अवस्था में अभी हमने बताया इसका पच्चीस परसेंट मजबूती खो देता है, इसलिए इसको रगड़ कर नहीं धोना चाहिए। उत्तम श्रेणी के ऊनों को इसीलिए यानी ड्राई क्लीन किया जाता है। क्या किया जाता है, ड्राई क्लीन किया जाता है, पानी से नहीं धोया जाता है। और पानी में इसको डालने से हमेशा आप लोगों ने सुना भी होगा कि जब वो क्या कर रहे हैं, ऊनी वस्त्र को आप धुलिए तो उसको हैंग करके ना सुखाकर उससे किसी टेबल पे अच्छे से जो है समतल जगह पे फैलाकर सुखाइए, नहीं तो उसका आकार बिगड़ जाता है, इसीलिए। ओके, नेक्स्ट हम लोग जो पॉइंट देखेंगे वो क्या देखने वाले हैं, ताप की संवाहकता, यानी इस पे ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। तो ये जो है ऊनी ताप के अच्छे संवाहक नहीं होते हैं। क्या होते हैं, अच्छे संवाहक नहीं होते हैं, जिसका कारण इसमें विद्यमान प्रोटीन होता है। इस किस कारण नहीं होते हैं, क्योंकि इसमें जो प्रोटीन विद्यमान होता है इसलिए, इसीलिए ये वस्त्र गर्म होते हैं। इसके अतिरिक्त ऊनी वस्त्रों के मध्य मध्य रिक्त स्थान भी होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा रिक्त स्थान, मैंने जब इसकी वो पढ़ाई थी विशेषता तो हमने आप लोगों को बताया था, क्या बताया था कि इसमें जो गैपिंग होती है, इसमें जो है भराई का भी एक जो है प्रोसेस किया जाता है। क्या किया जाता है, तो भराई का भी प्रोसेस इस पे किया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग, हाँ ठीक है, तो क्या बताएँ कि भराई, इसमें जो मध्य स्थान होता है उसी कारण इसमें वायु भर जाती है और वायु के ये क्या होते हैं, कुचालक होते हैं, ये वायु ताप के कुचालक होते हैं। यही पॉइंट आप लोगों से पूछा जाता है कि ऊन ताप का कुचालक होता है कि सुचालक होता है, तो आप क्या बताएंगे कि ऊन ताप, वायु या ताप किसी की भी बात करेंगे तो ये उसका कुचालक होता है, ठीक है। इसी कारण ये हमारे शरीर की क्या करते हैं, गर्मी को बाहर नहीं निकलने देते हैं, तो जिससे गर्मी हमारे शरीर को ठंडी नहीं लगती है, इसीलिए इसको क्या, ये ताप का कुचालक होता है, ताप का कुचालक होता है, यही आप लोगों से पूछा जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देख लेते हैं, ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। तो यदि ऊनी रेशों पर पर्याप्त प्रत्यक्ष रूप से ताप पड़ता है तो ये क्या होते हैं, इस पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अधिक ताप इसकी बाहरी परत को नष्ट कर देता है, इसीलिए सामान्य रूप से ऊनी वस्त्रों को प्रेस करते समय उसके ऊपर एक पतला सूती वस्त्र रखना चाहिए। वैसे भी तो हम लोग ऊनी वस्त्र को जल्दी प्रेस नहीं करते हैं। ओके, तो ताप का इस पर बुरा प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट जो होगा वो होगा रेशों पर धूप का प्रभाव। तो समान स्थितियों में ऊनी रेशों को अधिक, यदि अधिक समय तक धूप में खुला रखा जाए तो उसकी क्या होती है, शक्ति घट जाती है तथा रंग भी फीका पड़ जाता है। इसलिए इस पर आप सीधे सीधे बोल सकते हैं कि धूप का बुरा प्रभाव पड़ता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है ऊन में प्रतिस्कंधता यानी इलास्टिसिटी कितनी होती है। तो ऊनी रेशों में प्रतिस्कंधता का गुण पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। इसी गुण के कारण इसमें बने वस्त्र को चाहे जितने मोटा मोड़ा तोड़ा या दबाया जाए, छोड़ने पर ये पुनः अपनी क्या करती हैं, मूल अवस्था में, यानी कि आप ऊनी वस्त्रों को क्या करते हैं, इस तरह से तह बना के रखें, आप क्या करते हैं इस तरीके से मान लीजिए तह बना के रखें और ऊपर से प्रेस करते हैं तो ये इतना नीचे आ जाता है, लेकिन जैसे छोड़ते हैं फिर ये अपनी अवस्था में आ जाती है। तो इसी को इलास्टिसिटी या प्रतिस्कंधता कहते हैं। तो ये ऊनी वस्त्रों में काफ़ी अधिक पाया जाता है, ये आप लोगों को पता है। अब प्रतिस्कंधता की बात करेंगे, इलास्टिसिटी की बात कर लेंगे, तो इलास्टिसिटी की बात करेंगे तो इसमें देखिए जब किसी वस्त्र को पकड़ के खींचा जाता है, अब ये लंबाई में आप खींच रहे हो, इस तरह से खींच रहे हो और खींचने के बाद जब छोड़ दो तो पुनः ये अपने आकृति में आ जाती है। तो यही आपकी इलास्टिसिटी होती है। इलास्टिकी जो होती है इसमें पर्याप्त मात्रा में होते हैं, खींचने पे ये लंबाई में बढ़ते हैं तथा खिंचाव समाप्त होने पर पुनः अपनी स्थिति में आ जाते हैं। समान रूप से ऊनी रेशे अपनी मौलिक लंबाई से तीस परसेंट अधिक खींच जाते हैं, ठीक है, इसको याद रखिएगा कितना, तो तीस परसेंट खींच जाते हैं। ओके, सफाई एवं धुलाई की बात करेंगे तो ऊनी तंतुओं की सतह खुरदुरी होती है, अतः ऊनी वस्त्रों पर धूप धूल सरलता से क्या होते हैं, रुक जाते हैं। और इसीलिए इसको ब्रश से झाड़कर आप आसानी से साफ कर सकते हैं। आप लोगों को पता है कि ऊनी वस्त्र को हमेशा रगड़ कर पीट कर नहीं धुलना चाहिए, हमेशा ड्राई वॉश करना चाहिए। ओके, चलिए गीली अवस्था में, गीली अवस्था में इन्हें लटकाना भी नहीं चाहिए, जिससे इसका आकार बिगड़ जाता है। अभी हमने आप लोग को ये बता दिया। अब हम लोग क्या देखेंगे, रासायनिक विशेषता देखेंगे। ये सारे पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं थोड़ा फास्ट इसलिए पढ़ा रही हूँ कि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी ना हो, तो ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ऊन पर अम्ल का प्रभाव, तो ऊन पर अगर हम लोग ऊन के अम्ल का प्रभाव की बात करेंगे तो रेशे क्या हो जाते हैं, इस पर पीले पड़ जाते हैं, यानी अम्ल का प्रभाव इस पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है, ठीक है, सॉरी प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। क्या होता है, प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है, परंतु गर्म एवं सान्द्र सल्फ्यूरिक अम्ल ऊन पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है, इससे इसके रेशे नष्ट हो जाते हैं। ओके, कौन से सा, साधारण जो अम्ल होते हैं इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन जो सल्फ्यूरिक अम्ल होते हैं ये प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं। ओके, चलिए अब आता है क्षारों का प्रभाव। ऊन पर क्षार का क्या प्रभाव पड़ता है, तो ऊन का क्षार पर बुरा प्रभाव पड़ता है। क्या होता है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ठीक, इतना याद रखिएगा, बहुत है। रंग चढ़ाना, ऊनी वस्तुओं पर सरलता से रंग चढ़ाया जा सकता है। क्रोम रंग ऊन पर अधिक खिलते हैं और पक्के रहते हैं, ये याद रखिएगा कि ऊनी वस्त्र पे कौन से रंग उत्तम माने जाते हैं, तो क्रोम रंग जो होते हैं ये उत्तम होते हैं और पक्के भी होते हैं और आसानी से चढ़ जाते हैं। फोर पॉइंट जो होगा, फोर पॉइंट है विरंजक यानी कि ब्लीच का इस पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो ये बस इतना याद रखिए कि इस पे क्या होता है, विरंजक का बुरा प्रभाव पड़ता है। क्या होता है, तो विरंजक का बुरा प्रभाव पड़ता है, इसीलिए हल्के विरंजक का ही इस्तेमाल करना चाहिए। ब्लीच, विरंजक मतलब ब्लीच, ऊन को स्वच्छ करने के लिए समान रूप से हाइड्रोपरॉक्साइड ही विरंजक के रूप में प्रयोग होता है। ये मैंने आप लोग को जब हमने बताया था क्या करने के लिए, ब्लीचिंग प्रोसेस करते समय हमने आपको दो तत्व को बताया था। एक हमने आपको क्या बताया था, सल्फ्यूरिक एसिड का, दूसरा हमने हाइड्रोपरॉक्साइड का बताया था। तो किसका प्रयोग करना चाहिए, हाइड्रोपरॉक्साइड विरंजक का ही प्रयोग करना चाहिए। ओके, चलिए पसीने का इस पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो पसीने का भी इस पे प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। प्रतिकूल का मतलब कि बुरा प्रभाव पड़ता है। ओके, क्या तो बुरा प्रभाव पड़ता है, आप लोग विस्तार से पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा से रुक के आप लोग आराम से पढ़ लीजिएगा, आप लोग को सारे पॉइंट स्पष्ट हो जाएंगे कि हमने क्या बताया है। अब देखिए ऊन पर कीटों तथा फफूंदी का प्रभाव, तो ये बहुत ही अच्छा है कि ऊन पर जो कीट होते हैं और फफूंदी होते हैं ये इस पर लगते हैं या नहीं लगते हैं, तो अन्य वस्त्रों के समान ऊनी वस्त्र पर भी फफूंदी शीघ्र नहीं लगती है, परंतु इन्हें बहुत अधिक समय तक गीले तथा नर्म अवस्था में रख दिए जाएं तो इसमें क्या होते हैं, फफूंदी लग जाते हैं। ऊनी वस्त्रों को वस्त्र ऊनी वस्त्रों को वस्त्र काटने वाले कीड़े बहुत शीघ्र ही हानि पहुंचाते हैं, अतः इन कीड़ों से बचाया जा सकता है। इन ऊनी वस्त्रों को सावधानीपूर्वक देखिए, नमी रहेगा, सिवर सी बात है, नमी रहेगी तो ये क्या होंगे, इसमें कीड़े और फफूंदी लगेंगे, तो इसको नमी नहीं होना चाहिए, तो इससे भी इसके हानिकारक प्रभाव पड़ते हैं। ओके, उपयोग विवरण से उनके भौतिक और रासायनिक गुण स्पष्ट हो जाते हैं और इन्हीं गुणों के कारण शीत ऋतु में ऊनी वस्त्रों की उपयोगिता स्वतः सिद्ध होती है। ठीक है, आई होप मेरी बात आप लोग को समझ गए होंगे। मैंने इसलिए इसको पीडीएफ में पढ़ा है ताकि आप लोग सारे एक एक पॉइंट को पढ़ लीजिए और आप लोग को स्पष्ट हो जाए कि किस तरीके से इसकी विशेषता होती है। मैं बोर्ड पे पढ़ाती तो मैं बस ऐसे बताते जाती, ऐसे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप आराम से पढ़ लीजिएगा। आप एक एक पॉइंट आपसे यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है। मैं बार बार कहती हूँ उनका चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़िएगा। ओके, तो आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करिएगा। और साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि भी आप लोगों का जो है सिल्क और उल का जो है प्रैक्टिस सेट होने वाला है, वो भी सैटरडे को शाम साढ़े पाँच बजे, तो उसमें ज़रूर ज्वाइन होइएगा। ओके, ताकि आपके हर एक पॉइंट क्लियर हो जाए, किस तरह क्वेश्चन बनते हैं, कैसे फ्रेम होते हैं, ये सारे वहाँ पे स्पष्ट हो जाएंगे। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।